दोस्तों, आज हमने बनाया है अनार का कुल्फ़ी, जो कि दिल्ली का फेमस ये ice cream है, जहाँ पे इसे कहते हैं anar kulfi. बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही यमी है, इजी स्टेप में मैंने बनाया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो अनार बड़े साइज़ का, आप जितना बड़ा साइज़ लोगे उतना अच्छा बनेगा। तो इसको जो है आपको यहाँ से ऊपर से काट लेना है और काटने के बाद इसे जो है अच्छे तरीके से देखो मैं यहाँ पे काट ले रहा हूँ। और इसको फेंकना नहीं है क्योंकि इसी में कुल्फ़ी जमेगा। तो इस तरीके से मैं काट लेता हूँ। काटने के बाद ये जो अनार का जो बीज है इनको सबको निकाल लेना है अच्छे तरीके से, चम्मच से या आपके पास कोई चीज़ अच्छा हो तो उससे निकाल लेना है। अनार जो खोपड़ी है, मतलब इसका जो छिलका है, ये टूटना नहीं चाहिए, अच्छे तरीके से निकालना है। तो देखो यहाँ पे मैं निकाल के सारा यहाँ पे रेडी कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखो मैं जब तक के लिए ice cream बनाने के लिए यहाँ पे दूध लिया हूँ मैं आधा लीटर। इसे मैं जब तक बॉयल होने के लिए छोड़ देता हूँ। और चलिए अब हम लोग जो है अनार हमारा जो है पूरा ये हो जाएगा। तो इसमें मैं आधा लीटर दूध लिया हूँ और यहाँ पे मैं मिल्क पाउडर ले रहा हूँ क्योंकि इसमें जो है गाढ़ा हो जाएगा, ice cream अच्छा बनेगा। तो इस टाइप में अगर आप बनाना चाहते हो तो इस टाइप में आपको एक तो अमूल पाउडर ले लेना दस रुपये वाला और आधा पैकेट दूध ले लेना है, मार्केट से ख़रीद के ले सकते हो। तो इस तरीके से देखो इसको पूरा जो है अनार का निकाल देना है इसमें से और खोली रख देना है। तो देखो आप क्या करना है, अनार को अनार को आपको ग्राइंडर में पीस लेना है। पीसने के बाद इस तरीके से छलनी में निकाल लेना है और निकालने के बाद आपको क्या करना, थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करके अच्छे से इससे जो जूस है इसे निकाल लेना है आपको छलनी से, ठीक है। उसके बाद चलिए हम लोग का दूध जो है रेडी हो गया है ice cream बनने के लिए। उससे पहले हम लोग जो है चीनी इसमें डालेंगे, एक दो चम्मच, अगर बड़ा चम्मच है तो दो चम्मच और छोटा चम्मच है तो तीन चम्मच मैं ले रहा हूँ यहाँ पे देखो। उसके बाद यहाँ पे अनार का जूस डाल देते हैं दूध में। तो दूध में जब अनार का जूस डालेंगे तो यहाँ पे जो है आपका जो है ज़्यादा कलर नहीं आएगा, ठीक है। उससे पहले जो है हम लोग यहाँ पे अच्छे से मिला लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे, जैसे काजू किशमिश और जो है पिस्ता डाल देंगे। और उसके बाद जो है हम लोग कलर लाने के लिए यहाँ पे कलर फूड यूज़ करेंगे, जो कि कलर होगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कलर फूड यूज़ किया है चेरी कलर का, और देख सकते हो बहुत ही लाजवाब कलर हो गया है। अब जो है हम लोग इसको जो है देखो यहाँ पे रेडी हो गया है हम लोग का। तो अब हम लोग थोड़ा सा देर के लिए ठंडा होने छोड़ देते हैं, उसके बाद हम लोग साइड में निकाल लेते हैं। तो थोड़ा गर्म है अभी भी, और थोड़ा जब ठंडा हो जाएगा तो हम लोग जो है यहाँ पे अनार का जो खोली है इसमें हम लोग यहाँ पे डाल लेंगे। हम लोग इसका लिक्विड जो बनाए हैं हम लोग रेडी किए ice cream के लिए, और इसको जो है आटा से आपको इसमें मतलब सील कर देना है। जैसे आटा थोड़ा सा सान लेना है और सील कर देना है, और आपको इसको कम से कम आठ से दस घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ देना है। तो देखो यहाँ मैंने फ्रिज में छोड़ दिया है, और उसके बाद देखो यहाँ रात भर छोड़ने के बाद देख सकते हो यहाँ हार्ड हो गया है और मेरा ice cream समझ लीजिए जम गया है, ठीक है। अब देख सकते हो, और मैं अब इसको काट के दिखा देता हूँ आपको। तो देख सकते हो मैं काट रहा हूँ यहाँ पे, और कट के हमारा रेडी हो गया है लगभग। अभी दिखा देता हूँ कि कैसा दिख रहा है। तो ये जो है दिल्ली का फेमस जो है anar kulfi है, जो आप घर में बना।